हमारी आज की कहानी है सच्ची परीक्षा। ये एक गुरुजी का आश्रम है। यहाँ पर गुरुजी बच्चों को तीरंदाजी सिखा रहे हैं। यहाँ पर बैठकर उन्हें पाठ पढ़ा रहे हैं और यहाँ उन्हें तैरना सिखा रहे हैं। ये आश्रम का दृश्य है। यहाँ गाय घास चर रही है और एक हिरन भी घूम रहा है और यहाँ पर बहुत हरियाली है और पेड़ भी हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी कहानी। एक बहुत विद्वान गुरु थे। विद्वान, बहुत ही बुद्धिमान। उनके पास दूर दूर से विद्यार्थी शिक्षा प्राप्त करने आते थे। शिक्षा के साथ साथ आश्रम में घुड़सवारी, तीरंदाजी, तैराकी व अन्य कलाएं भी सिखाई जाती थी। गुरुजी अब वृद्ध हो चुके थे, वृद्ध बूढ़े हो चुके थे। उन्हें अपना आश्रम सौंपने के लिए किसी उच्च कोटि के विद्यार्थी की तलाश थी। उच्च कोटि के, उच्च श्रेणी का मतलब ज़्यादा इंटेलिजेंट जो हो उनमें से। अतः उन्होंने अपने सभी विद्यार्थियों को भोज के लिए आमंत्रित किया। सभी विद्यार्थी गुरुजी द्वारा आमंत्रण पाकर उत्साहित थे। वे भोज के लिए आश्रम में इकट्ठे हुए। अच्छा बच्चों, ये जो अंडरलाइंड वर्ड्स हैं इनकी आप प्रैक्टिस कर रहे हैं ना? देखिएगा आपके बहुत अच्छी हो जाएगी हिंदी आपकी। जो जो बच्चे इनकी प्रैक्टिस कर रहे हैं नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। गुरुजी ने सभी विद्यार्थियों का स्वागत किया। भोजन से पूर्व उन्होंने विद्यार्थियों के सामने एक विचित्र शर्त रखी। उन्होंने कहा, आप भोजन कीजिए, लेकिन कोई भी अपने हाथ नहीं मोड़ेगा। यह कहकर वे अपनी प्रार्थना में लीन हो गए, जबकि विद्यार्थी भोजन करने लगे। जैसे ही विद्यार्थियों ने भोजन मुंह में डाला, उनके हाथ मुंह के साथ चिपक गए। बहुत कोशिश करने पर भी हाथ मुंह से अलग नहीं हो पा रहे थे। उनमें से दो विद्यार्थियों ने भोजन के लिए एक दूसरे की ओर हाथ बढ़ाया, जिससे उन्हें हाथों को मोड़ना नहीं पड़ा। वे सरलता से भोजन का आनंद ले रहे थे। इतने में गुरुजी प्रार्थना कक्ष से बाहर आए। वे इन दोनों विद्यार्थियों को भोजन करते देख बहुत खुश हुए। उन्हें अपने आश्रम को चलाने के लिए उपयुक्त उत्तराधिकारी मिल गए थे। उपयुक्त मतलब सही, ठीक, जैसा वो चाहते थे। इन विद्यार्थियों ने अपनी बुद्धिमत्ता का परिचय देकर गुरुजी को चिंता मुक्त कर दिया था। ये देखिए, ये बच्चे दो हैं और एक दूसरे को खिला रहे हैं एक दूसरे के हाथ से। और ये जो बैठे हैं बच्चे, इन्होंने गुरुजी का कहना नहीं माना और इनके हाथ वहीं के वहीं स्टक हो गए। तो शिक्षा क्या है इसकी? जो व्यक्ति अपने गुरु की आज्ञा नहीं मानता उसे कष्ट ही मिलता है। तो बच्चों, कैसी लगी ये कहानी? उम्मीद है बहुत अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली कहानी के साथ। Thank you.